जय जगन्नाथ। हेलो बच्चा party, welcome back to my YouTube channel srdphysics। इस वीडियो में हम कैपेसिटर का एक JEE PYQ देखेंगे जो क्वेश्चन 2023 में आया था। The question is the equivalent capacitance of the combination shown is. यहाँ आपको फिगर दिया गया है and options are given here. चलिए देखते हैं क्वेश्चन को कैसे आसानी से सॉल्व करते हैं। तो ये एंड को मैं ए मान लेता हूँ, ये एंड को मान लेता हूँ बी। तो ए एंड बी के अक्रॉस में हमको इक्विवेलेंट capacitance फाइंड करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन को हम पोटेंशियल मेथड यूज करके सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले पोटेंशियल मेथड के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। पोटेंशियल मेथड, मान लीजिए ये एक वायर हो गया, ये एंड को मान लेते हैं ए, ये एंड को मान लेते हैं बी। तो वी ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, वी बी। अगर वायर के बीच में सर्किट एलिमेंट नहीं होगा तो हम मानेंगे वो वायर का दोनों एंड का पोटेंशियल सेम है। तो सर्किट एलिमेंट एक्चुअली क्या होता है, तो सर्किट एलिमेंट मतलब resistance, capacitance, inductance and battery. तो अगर ये resistance, capacitance, inductance and battery कुछ भी नहीं होगा वायर के बीच में, हम उसका दोनों एंड का पोटेंशियल को सेम मानेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को कैसे आसानी से सॉल्व करते हैं। ये बी है, मतलब पोटेंशियल क्या हो जाएगा, बी, क्योंकि ये वायर में कोई भी सर्किट एलिमेंट नहीं है। ये भी बी है, ये भी बी है, सर्किट एलिमेंट नहीं है। ये भी बी है, ये भी बी है, क्योंकि ये वायर के बीच में कुछ भी सर्किट एलिमेंट नहीं है। इसका भी पोटेंशियल बी हो जाएगा, इसका पोटेंशियल बी हो जाएगा, क्योंकि देख सकते हैं आप ये भी वायर के बीच में कोई भी सर्किट एलिमेंट नहीं है। ये एंड भी बी है, ये एंड भी बी है। मान लीजिए इसका पोटेंशियल भी बी है, मतलब इसका भी पोटेंशियल भी बी होगा, इसका भी पोटेंशियल अगर भी बी है, इसका भी पोटेंशियल भी बी होगा। अगर कोई भी कैपेसिटर का दोनों एंड का पोटेंशियल सेम है तो उसमें करंट फ्लो नहीं करेगा, तो उसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। हमको सिर्फ ये दोनों कैपेसिटर को सॉल्व करना है। तो अभी हमारा सर्किट कैसे बन जाएगा, ये सी है, ये भी एक कैपेसिटर है, ये सी है, सी है, तो ये हो गया बी टर्मिनल, ये हो गया ए टर्मिनल। अभी इक्विवेलेंट capacitance क्या होगा, अगर इसमें एक मैं इमेजिनरी बैटरी लगा दूंगा तो चार्ज कहाँ से फ्लो होगा, ऐसे फ्लो होगा। तो जब भी चार्ज यहाँ आएगा, कुछ चार्ज इधर जाएगा, कुछ चार्ज इधर जाएगा। जो कॉम्बिनेशन में चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है वो कॉम्बिनेशन को हम क्या बोलते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन। क्या बोलते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन।
तो ये सी एंड ये सी पैरेलल हो जाएगा। तो पैरेलल का फॉर्मूला क्या है, C equivalent equal to C one plus C two, तो सी प्लस सी क्या हो जाएगा, two C. This is your answer. So option C is your correct answer. I hope कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। फिर से मिलते हैं एक न्यू वीडियो में एक नया क्वेश्चन के साथ। थैंक यू, जय जगन्नाथ।